अरे सुखु जी आपको भी नैतिकता के अधिकार पे कह देना चाहिए के भाई छोड़ दो आप और भी बच्चो को आने दो आपको आपको कहना चाहिए था आपने नहीं का और आप मुझे उल्टा कह रहे हैं कंगना कितनी बे धड़क और बिंदास बोलती है ये तो हर किसी को मालूम है लेकिन पॉलिटिक्स में कितना खुल कर बोलती है ये देखना अभी बाकी है कंगना की प्रेस कॉन्फरेंस में ये सब बाते खुल कर सामने आई है कंगना से सवाल पूछा गया कि CM सुखु लगातार कह रही है कि आप हिमाचल में शूटिंग कर रही है और आपकी डाइरेक्टर जैराम ठाकूर है जो पहले से ही फ्लॉप है इस सवाल की जवाब पर कंगना ने कहा कि ये काफी निंदन ये हैं कि मुख्य मंत्रेची कह रही हैं कि मैं वापिस चली जाओंगी लेकिन मेरा सवाल सुखुंदर सिंग सुखु से ये है कि वीर भदर परिवार ने मंडी की सत्ता को कई मर्तवा अपने हाथ हो में रखा लेकिन आज भी उसी परिवार से आपने टिकेट दिया है और अगर साधारन परिवार से कोई बेटी पॉलिटिक्स में आना चाहती हैं तो आप उसे ड़रा धंगा कर वापस भेशने की बाते कर रहे हैं क्या वीर भदर परिवार को कुर्से से चिपकाई रखना चाहते हैं। सुख्खु को तो ये कहना चाहिए था कि राश परिवार को छोड़ किसी और युवा को मौका देना चाहिए। देखें क्या कुछ कहा है कंगना ने। I think बहुत ही निंदनी है ये। एक तरफ तो हमारी भारते जंता पार्टी है जिन्नोंने महिलाओं को 50 पर्टिशत जो है वो आरक्षन दिया पंचायतों में। पहले महिला पर्टाने आपको देखने को नहीं मिलती थी और अब मैं जा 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 रही हूं मुझे सिर्फ महिला पर्टाने दिख रही है और एक तरफ सुखु जी है जो ये कह रहे हैं कि ये तो जी है वापस चली जाएगी। क्यों सुखु जी मैं उनसे ये पूछना चाहती हूँ के विक्रम आदित्य के परिवार से जो है छे बार चीफ मिनिस्टर रह चुके है आठ बार मेंबर ओफ पारलिमेंट आठ बार मतलब 40 साल से जादा आरसा मतलब कि जब मैं पैदा भी नहीं हुई थी मतलब जब मेरे ममी पापा की शादी भी नहीं हुई थी तब से मेंबर ओफ पारलिमेंट रह रहे हैं एक जेनरेशन के जेनरेशन आ गए हैं जो भी खुद बुड़े हो रहे हैं लेकिन कैये लोग कुर्सी से चिपक गए हैं उनकी माता जो है वो परदेश अद्यक्ष है खुद MP है बेटे जो है वो दस साल से जो वो विधायक है अभी वो मिनिस्टर है PWD मिनिस्टर है एक बेटी एक साधारन परिवार की बेटी अगर आना चाती है पलिटिक्स में तो आप उन्हें डरा धमका के कहरें के वापस चली जाएगी क्या तरीका है ये क्या मतलब इनी लोगों ने क्या चिपक जाना है क्या कुर्सी से और कोई आई नहीं सकता क्या मैं तो ये सोच के हैरान हूँ कि मेरा तो भगवान की क्रिपा से बहुत बड़ा नाम है और शायद हो सकता है इसलिए जो है भारती जंदा पार्टी को मुझे भेजना पड़ा का इस काम पे कैसे कोई आमसा धारन लोग कैसे आएंगे इनकी पावर और इनके पैसे और इनके जितना इन्होंने पूरा एक सिंडिकेट बना लिया है कैसे ही वो पैनिट्रेट करेंगे क्या हमारे हिमाचल में और कोई योग योगा रही ही नहीं है ये परिवार चिपकी गया है क्या कुर्सी से अरे सुखुजी आपको भी नैतिकता के अधिकार पे कह देना चाहिए के भाई छोड़ दो आप और भी बच्चों को आने दो आपको आपको कहना चाहिए था आपने नहीं का और आप मुझे उल्टा कह रहे हैं के तुम नहीं कर सकती हैं परास्पनीति यह महिला विरोधी सोच जो है वो कांग्रेस के पतन का कारण है यह महिला विरोधी सोच